So hello guys, welcome in my YouTube channel and uh, this is very important video on Kingdom Animalia. तो देखिए ये जो Kingdom animalia है वो बहुत टफ लगता है लोगों को, तो मैं कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कुछ बेसिक टर्म्स आपको मैं इस लेक्चर को तो आप मिस मत करिए, क्योंकि इस लेक्चर में मैं वो चीज़ें लेके आया हूँ जो एनसीईआरटी में है लेकिन आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि उसमें केवल टर्म्स है। जैसे आपको दे देगा एसीमेट्रिक दे देगा, जर्म लेयर दे देगा, टर्म सीलम दे देगा, नोटोकॉर्ड दे देगा, लेकिन आपको बताएगा नहीं कि ऐसा क्या है। तो आप इस लेक्चर को ध्यान से समझिए इस, क्योंकि इस Animal kingdom टफ इसलिए लगता है क्योंकि उसमें टर्मिनोलॉजी अलग अलग आ जाती है। भाई जैसे सीलम है, सीलम नया वर्ड है आप लोगों के लिए, नोटोकॉर्ड नया वर्ड है, जर्म लेयर में डिप्लोब्लास्ट, ट्रिप्लोब्लास्ट सब कुछ नया वर्ड है। और मेनली ये होता है कि जैसे आपने प्लांटी किंगडम का देखा था, उसमें पांच फाइल आते हैं ना, बट Animal kingdom में टेन फाइल आए, टेन क्या है, टेन फाइल आए, और उनके भी अतरंगी नाम है, बहुत अलग अलग नाम है, वो आपको मैं रटवा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फाइलम जाने से पहले मैं आपको बता दूं किस बेसिस पे डिवाइड करते हैं Animal kingdom को। अच्छा, आपने देखा होगा पिछले लेक्चर्स में कि हमने प्लांटी किंगडम जो था उसको कई बेसिस पे डिवाइड किया था कि वो ये डिफ्रेंशिएटेड हैं रूट्स में, लीव्स में, फ्लावर्स में, वस्कुलर टिश्यू हैं, सीड्स हैं, है ना, इस बेसिस में। लेकिन ऐसा तो एनिमल में होता नहीं है, तो हम उन्हें डिवाइड करते हैं इन ये जो मैंने लिखे हैं कैरेक्टर्स। ओके, तो अब समझिएगा, एक एक लाइन समझिएगा, ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है इस Animal kingdom को समझने के लिए। अगर ये लेक्चर आपको समझ में आया और आपने एनसीईआरटी रीड लगाया, आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा और आपको एक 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 आपको समझ में कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको Animal kingdom में। ओके, पहला देखिए, पहली बात ये आती है किस बेसिस पे डिवाइड करते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म सेसाइल है या मोटाइल है। सेसाइल मोटाइल नए वर्ड्स हैं, है ना। सेसाइल मतलब होता है नॉन मूवेबल, जो ऑर्गेनिज्म नहीं मूव कर पाता, और मोटाइल मतलब होता है जो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म मूव कर लेता है, ठीक, इस बेसिस पे डिवाइड करते हैं। दूसरा आता है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, है ना। देखिए सेसाइल मतलब नॉन मूवेबल, ऐसे भी एनिमल्स होते हैं जो मूव नहीं कर पाते, ट्री जैसे होते हैं ना, नहीं वो आपको बताऊँगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो देखिए लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं। सर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि उसके अंदर एनिमल ऑर्गेनिज्म के अंदर कौन अच्छे से फंक्शन कर रहा है, कौन फंक्शन कर रहा है। जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म में सेल फंक्शन, केवल सेल फंक्शन करते हैं, ना टिश्यू फंक्शन करते हैं, ना ऑर्गन, ना ऑर्गन सिस्टम। ओके, तो अगर सेल अच्छे से फंक्शन, सेल बस फंक्शन कर रहे हैं, फंक्शनिंग कर रहे हैं, तो वो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है। ओके, तो वो मैं आपको बताऊंगा, कोई टेंशन नहीं है। सेल्स कंबाइन होकर टिश्यू बनाते हैं, तो टिश्यू अगर फंक्शन कर रहे हैं, सेवरल टिश्यू फंक्शन कर रहे हैं, तो वो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, tissue level of organisation. Okay, अगर बहुत सारे टिश्यू मिलकर ऑर्गन बना लेते हैं ना, तो ऑर्गन तो ऑर्गन क्या करते हैं, अगर ऑर्गन वर्किंग कर रहे हैं, फंक्शनिंग कर रहे हैं, कोई भी एक्टिविटीज़ हैं, डाइजेशन, एक्सक्रेशन वगैरह वगैरह, तो उसको ऑर्गन कर रहे हैं, तो ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। और सबसे हायर होता है organ system level of organisation. Organ system क्या है भैया, देखो ऑर्गन क्या है कि बहुत सारे ऑर्गन से मिला के ऑर्गन सिस्टम बनता है। मतलब देखिए लीवर हो गया, स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन हो गया, ये सब मिला के डाइजेस्टिव सिस्टम बनाता है, इसी को ऑर्गन सिस्टम कहते हैं। वो हायर ऑर्गेनिजम्स हैं, आप सभी हायर ऑर्गेनिजम्स हैं, ऑर्गन सिस्टम लेवल है ना। अब तीसरा बेसिस है बॉडी सिमेट्री। अब देखिए बॉडी सिमेट्री आप नर्सरी से पढ़ते आ रहे हो, जैसे एक होता है एसीमेट्रिक। एसीमेट्रिक मतलब कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म है तो उसको हम बीच से काटेंगे तो ना इधर सेम रहेगा ना इधर सेम रहेगा, दोनों तरफ अलग अलग रहेगा, है ना। वो आपको मैं बताऊंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आगे चल के बताऊंगा। एक होता है बायलेटरल सिमेट्री। बायलेटरल सिमेट्रिक मतलब कि आप जैसे एक और, कोई ऑर्गेनिज्म है उसको बीच से काटोगे तो इधर भी सेम रहेगा उधर भी सेम रहेगा, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, है ना। उसका मैं आपको फिगर दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये है आपका बायलेटरल सिमेट्री। ये आपने बीच से काटा केकड़े को, क्रैब को, तो इधर भी सेम है, यहाँ भी सेम है, वहाँ भी सेम है, यहाँ भी, यहाँ भी, ओके। अब देखिए रेडियल सिमेट्री क्या है। रेडियल सिमेट्री जैसे कोई ऑर्गेनिज्म, जैसे स्टार फिश पकड़िए, आप इधर से काटेंगे या तो इधर से काटेंगे या तो इधर से कहीं से भी काटेंगे, सेम, बस वो लाइन सेंट्रल से जानी चाहिए, है ना, तो वो सेम डिवाइड करेगा, ओके। तो लेकिन ऐसा केकड़े में नहीं है, बायलेटरल सिमेट्री में नहीं होगा, यहाँ से काट दिए ना तो ना इधर सेम रहेगा ना इधर सेम रहेगा, ओके। रेडियल और बायलेटरल में अंतर समझ में आया। रेडियल मतलब कि कहीं से भी काटोगे सेम हो जाएगा, बस सेंट्रल से जानी चाहिए लाइन, ओके। ये एनसीईआरटी में तो अच्छे से दिया नहीं है, लेकिन आता है भैया, एनसीईआरटी में दिया नहीं है, केवल रेडियल, रेडियल दिया है, रेडियल टर्म दिया है, लेकिन वो नहीं दिया कि इसके बारे में डिफाइन नहीं किया, ओके। अब देखिए नया टर्म आता है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आता है, जर्म लेयर। वो ऑर्गेनिज्म है, जर्म लेयर मतलब जो वो जब एम्ब्रियो रहा होगा, जो ऑर्गेनिज्म जब वो एम्ब्रियो रहा होगा तो उसकी एम्ब्रियोनिक लेयर्स कैसी रही होंगी, है ना। अब देखिए यहाँ पे वो उधर मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आप फिगर देखो। देखो ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, भले आपकी एनसीईआरटी में नहीं, लेकिन आपको अगर इस फिगर से समझ लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि एनसीईआरटी में आपके ये है लेकिन फिगर नहीं है, ओके। जैसे ये एम्ब्रियोनिक लेयर है, ये क्या होता है कि जो एम्ब्रियो मतलब होता है जाइगोट, जाइगोट जानते हो ना, मेल और फीमेल का कॉम्बिनेशन होकर जाइगोट बनाता है, तो वही जाइगोट डेवलप होकर एम्ब्रियो बनाता है, फिर एम्ब्रियो बाद में बेबी बन जाता है, ओके। तो जो एम्ब्रियो है उसके पास तीन, टू लेयर्स हैं, अगर एक होती है एंडोडर्म, एक होती है एक्टोडर्म। ये इधर आप मत देखो, इसको इग्नोर करो, है ना। एंडोडर्म होती है, एंडो मतलब अंदर की लेयर, एक्टो मतलब बाहर की, तो एंडोडर्म होती है, एंडो एक्टोडर्म होती है, वो दूसरी चीज़ है, है ना। तो आप इतना समझ लो, जिस ऑर्गेनिज्म के जर्म लेयर में टू लेयर्स होती हैं, दो लेयर्स होती हैं, उसको डिप्लोब्लास्ट कहते हैं, डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं, और जिसके पास तीन लेयर होती हैं, ओके, उसको ट्रिप्लोब्लास्ट कहते हैं। इतना याद कर लो, कोई रटने की जरूरत नहीं है। एक मेसोडर्म आ जाती है बस, ज़्यादा एंडोडर्म एक्टोडर्म मत करो, बस इतना रट लो, दो लेयर और तीन लेयर, ओके। और ये हो गया जर्म लेयर कॉन्सेप्ट। अगर कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं मुझसे, है ना। जर्म लेयर कुछ भी नहीं है, कोई एक एम्ब्रियो है जो आप मदर के पेट में एम्ब्रियो होता है, तो याद रखिए एम्ब्रियो की जो वो होती है लेयर्स हैं उसके बारे में ये, ओके, जब वो एम्ब्रियो रहा होगा ऑर्गेनिज्म। अब आती है सीलम की, सीलम की बात आती है। सीलम मतलब देखिए ये एम्ब्रियो, इससे भी जर्मिनल जर्मिनल लेयर से उसका लेना देना है। तो देखिए ये जैसे ये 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 भी है, ये भी वही है, ओके, जर्म जर्म लेयर ये भी, ओके। लेकिन ये जो आ, सीलम है, सीलम रिलेटेड है जब ट्रिप्लोब्लास्ट होता है ऑर्गेनिज्म, है ना, वो आगे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ये है आपका, तो जैसे ये ये बाहर की लेयर है, ये मेसोडर्म है और ये सबसे अंदर की लेयर, तीन लेयर हैं। तो जो सेकंड वाली मिडल लेयर है उसके बीच में एक गड्ढा होता है, एक मतलब होल टाइप में होता है। सीलम मतलब होता है कैविटी, कैविटी मतलब होता है होल, होल मतलब होल समझते हो ना, होल गड्ढा टाइप में, तो उसको सीलम कहता है। जो ये गड्ढा, जो ये कैविटी बियर करता है उसको कहते हैं सीलोमेट, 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 है ना, रट लो। जो और जो ये कैविटी बियर नहीं करता, जैसे ये है, है ना, ये बियर नहीं कर रहा, अंदर देखो कैविटी नहीं, इस, ये नहीं, ये मत देखो, अंदर देखो, ये ये लेयर, ये लेयर, ये तीन लेयर है, ये ये जो मिडल वाली लेयर उसमें कैविटी नहीं है, तो ए सीलोमेट है, मतलब सीलोमेट नहीं है, सीलम नहीं इसके पास। और एक आता है स्यूडो सीलोमेट। स्यूडो मतलब होता है गलत, रॉन्ग, फॉल्स एंड सीलोमेट मतलब कि सीलोमेट वो जिसके पास सीलम हो, तो उनके पास सीलम तो होती है बट गलत होती है, फॉल्स होती है, ऐसे दिखाने के दिखावा होता है, मतलब ये ऐसे अब समझ लो कि उनके पास सीलम होती है लेकिन गलत फॉल्स होती है, समझ लो, इतना समझ लो, कोई लोड वाली बात नहीं है बस, ओके। तो ये एक सीलम की बात आ जाती है। और सीलम सीडो सीलोमेट कुछ भी नहीं है ऐसी, ये जो ये आपका ये है, ये जो आपकी थर्ड सेकंड जो सेकंड लेयर है वो कुछ स्कैटर्ड पाउचेस में बन गई है, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर्स बीच में बना दी, ये ये एक ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, तो ये ये वाली एंडोडर्म एंडोडर्म और एक्टोडर्म के बीच में जो लेयर बन रही है उसको स्यूडोसीलम कह दिया है, है ना। बस इतना है, कुछ भी डाउट डाउट हो तो पूछ सकते हैं, ज़्यादा आप डिटेल में मत जाओगे कि एनसीईआरटी में है इतना बस है, है ना। ए सीलोमेट, सीलोमेट, सीलम जो बियर करते हैं उनको सीलोमेट, जो सीलम बियर नहीं करते उसको ए सीलोमेट, ओके। तो और एक नोटोकॉर्ड का कॉन्सेप्ट समझ लो। नोटोकॉर्ड रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है डॉर्सल साइड में। डॉर्सल मतलब क्या होता है, डॉर्सल मतलब देखो अब नया नया कॉन्सेप्ट आता है, डॉर्सल और वेंट्रल, ओके। तो जो ऑर्गन आप आप अपने आप को देखो, आपकी जो पीठ पीठ का जो रीजन है, पीछे का रीजन, पीठ वाला रीजन, उसको डॉर्सल रीजन कहते हैं, है ना। और जो आपके आगे चेहरे से लेके पूरा आपका पेट वगैरह सब, वो स्टमक वगैरह है ना, तो वो पूरा छाती वगैरह सब वेंट्रल रीजन होता है, ओके। तो रॉड लाइक नोटोकॉर्ड एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म में, वो हायर ऑर्गेनिज्म में होता है, हम लोग के में सी कॉर्डेट एक अलग फाइलम है, उसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा, ओके। तो इस ये आप समझ लो रीढ़ की हड्डी है, ओके, रीढ़ की हड्डी को नोटोकॉर्ड भी कहते हैं, ओके। तो ये था Basis of classification. क्या क्या था? Level of organisation, cellular, tissue, organ, organ system, body symmetry, symmetric, asymmetry. Asymmetric मतलब होता है कि आप यहाँ बीच में काट दोगे ना इधर सिमिलर रहेगा ना इधर सिमिलर रहेगा, ओके, ये होता है एसीमेट्रिक।
और एक बात करते हैं इसकी जर्म लेयर। जर्म लेयर आपने देख लिया, दो प्रकार के होते हैं, डिप्लोब्लास्ट, ट्रिप्लोब्लास्ट, है ना। दो, जिनकी दो लेयर होती है उसको डिप्लोब्लास्ट, जिनकी तीन लेयर होती है उनको ट्रिप्लोब्लास्ट। और एक होता है सीलम। सीलम मतलब जो बीच वाली लेयर होती है उसके बीच में जो कैविटी होती है उसको सीलम कहते हैं। अगर वो ऑर्गेनिज्म वो कैविटी बियर कर रहा है then it would be said to be coelomate, and if it is not bearing this cavity then उसको कहेंगे ए सीलोमेट। रट लो, दिमाग में बैठा लो, सीरो सीलोमेट भी एक होता है जो कैविटी तो बियर करता है लेकिन फॉल्स फॉल्स सीलोमेट कहलाता है वो, है ना। इतना रट लो। नोटोकॉर्ड मतलब रीढ़ की हड्डी, बस। ओके, अब ये सब समझ में आ गया आपको, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। ये देखिए, हमको टेन फाइला के बारे में डिस्कस करना है पूरे ये टॉपिक में। ये बहुत बड़ा टॉपिक है लेकिन आपको मैं बहुत इजीली समझाऊंगा। पहला फाइला है Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematoda, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Protochordata, Vertebrata. Okay, थोड़ा सा अतरंगी नाम है, आपको रट जाएंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पॉइंट्स में रटना, आप पॉइंट्स में याद करना, एक एक के बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो ये तो पोरीफेरा है, तो टाइम नहीं है अभी तो मैं इसको नहीं बताऊंगा। तो अगले लेक्चर में आपको पोरीफेरा, सीलेंट्रेटा, निडारिया एक बार में अच्छे से एक शॉट में ख़त्म करूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत ही अच्छा है ये। और कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। और ये इम्पॉर्टेंट लेक्चर है, भले लंबा खिंच गया लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर था, क्योंकि ये बहुत कम लोग बताते हैं, ये टीचर्स भी अच्छे अच्छे से आपको नहीं बताएंगे, ठीक। तो स्टे ट्यून टू Edu Bhai एंड मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा प्लीज़। Okay, thank you.